तो hello and welcome guys, PMAYG यानी कि Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण Awas Plus List 2022-23 को जारी कर दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने मोबाइल से ही PM Awas Yojana ग्रामीण 2022-23 की जो आवास प्लस सूची है उसे डाउनलोड कर सकते हैं और अपना नाम को चेक कर सकते हैं। जो लिस्ट होगी वो पीडीएफ फाइल के रूप में होगी, तो आप अपने मोबाइल से ही डाउनलोड करके पीडीएफ फाइल में अपना नाम को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में पूरा डिटेल बताऊंगा ए टू जेड किस तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप लिस्ट को निकालना है, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को समझ आ सके। तो दोस्तों उससे पहले आप सभी से अनुरोध करता हूं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें और ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट कर ले ताकि आगे आने वाले हर वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको गूगल पर यहाँ पर PMAYG ये टेक्स्ट आप देख सकते हैं, इसे लिख के यहाँ से आपको सर्च कर लेना है। PMAYG जैसे आप यहाँ पर सर्च करते हैं तो सबसे ऊपर में एक आपको वेबसाइट दिखाई देगा जो Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण PMAYGNIC.in के नाम से आपको शो करेगा। तो सिंपली आपको जो है यहाँ से इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे हम लोग क्लिक करेंगे तो ये वेबसाइट जो है लोड लेगा, तो हमें थोड़ा वेट कर लेना है। तो दोस्तों वेबसाइट लोड लेने के बाद कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाती है। वेबसाइट का होम पेज कुछ कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा, जिसमें सबसे पहले आपको यहाँ पर वेबसाइट को जूम करके यहाँ पर ये दो नंबर पर जो आवास सॉफ्ट का ऑप्शन है इस पर क्लिक करके यहाँ से सिंपली रिपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम लोग यहाँ पर रिपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो रिपोर्ट सेक्शन हमारे सामने ओपन हो जाती है। रिपोर्ट सेक्शन ओपन होने के बाद हमें स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे चला जाना है। दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोग को यह भी बता देता हूँ कि इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगर आप लोगों को इस वेबसाइट पर आने में किसी भी प्रकार की कोई भी असुविधा होती है तो आप वहाँ पर क्लिक करके डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे हम लोग आगे आएंगे तो यहाँ पर ACCC reports में एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, जिस ACCC data verification summary का ऑप्शन है। तो सिंपली हमें इस चौथे नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे हम लोग क्लिक करते हैं दोस्तों तो सबसे ऊपर में हमें अपना स्टेट को सिलेक्ट करने के लिए कहता है। तो जो भी आपका स्टेट होगा उसे यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो हम भी अपना स्टेट को यहाँ से सिलेक्ट करते हैं और दूसरे नंबर पर जो है अपना जो भी डिस्ट्रिक्ट है उसे भी सिलेक्ट कर लेते हैं, आपको भी कर लेना है। थर्ड नंबर पर आपको अपना जो प्रखंड है उसे सिलेक्ट करना है और चौथे नंबर पर आपको अपना जो ग्राम पंचायत है उसे यहाँ से सिलेक्ट करना है। ग्राम पंचायत को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो कैप्चा यहाँ पर फिलअप करने के लिए कहता है प्लस या फिर माइनस, उसे आपको प्लस माइनस करके यहाँ पर आंसर कर देना है। तो यहाँ पर जो भी होता है हम इसे टाइप कर देते हैं और सिंपली सबमिट बटन पर क्लिक कर देते हैं। दोस्तों तो दोस्तों जैसे हम लोग सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने जो सूची है कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाती है दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आप लोग को बता देता हूँ कि कौन सा जो है आवास प्लस सूची है। तो यहाँ पर जितने भी लोगों के नाम है सभी जो है आवास प्लस सूची के तहत रजिस्टर्ड हैं। आप देख सकते हैं जितनी भी रजिस्ट्रेशन संख्या है नौ अंकों का है, ये सभी आवास प्लस सूची का है। जो मैंने पहले ही एक वीडियो में आप लोग को बताया था कि जितने भी नौ अंकों वाला जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है वो आवास प्लस के कैटेगरी में आता है। तो यहाँ पर जितने भी लाभार्थी हैं सभी आवास प्लस के हैं और ये सभी जो है नए 2022-23 के तहत जो है जोड़े गए हैं। तो दोस्तों पंचायत स्तर पर जो वेरिफिकेशन है आवास प्लस की सूची का वो चल रहा है और अभी सभी लाभार्थियों के नाम को जोड़ा जा रहा है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने मोबाइल से ही आवास प्लस की सूची को डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर डाउनलोड पीडीएफ पर क्लिक करके इसे पीडीएफ फाइल के रूप में सेव भी कर सकते हैं। जैसे दोस्तों हम लोग यहाँ पर डाउनलोड पीडीएफ पर क्लिक करते हैं तो हमारा जो फाइल है वो डाउनलोड होना शुरू हो जाता है। दोस्तों देख सकते हैं जो फाइल जो पीडीएफ फाइल के रूप में हमारा जो लिस्ट है वो कुछ इस प्रकार से डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर आप जो है अपना नाम को सर्च करके भी देख सकते हैं दोस्तों कि या क्या कि क्या आपका नाम इस सूची में है या फिर नहीं। तो दोस्तों ये था वीडियो PM Awas Yojana की आवास प्लस की सूची को लेकर। अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और इस प्रकार के और भी वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।